Hello friends, welcome to my kitchen. आज मैं आपके साथ में pizza पॉकेट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसमें मैंने सब कुछ घर पे ही बनाया है, इसका बेस भी, इसके अंदर जो मसाला है वो भी और इसके अंदर जो चीज़ है वो भी हमने घर पे बनाई है। आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूँगी, आप चेक कर सकते हैं। तो pizza पॉकेट बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाले को तैयार करेंगे। तो यहाँ पे एक कढ़ाई के अंदर मैंने एक टेबलस्पून जितना ऑयल गरम किया। उसके बाद यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के ऑनियन को अच्छे से कट करके इसमें डाल दिया है, बारीक काटना है हमें एकदम। और इसे हम दो मिनट पकाने के बाद इसमें हम वन फोर्थ कप जितनी पत्ता गोभी कैबेज यूज़ करेंगे। अगर आप कैबेज नहीं खाना चाहते हैं तो ना डालें, इसे छोड़ दीजिए, स्किप कर दीजिए। पर यहाँ पे मैं बच्चों को ज़्यादा वेजिटेबल खिलाने के लिए इसमें सारे वेजिटेबल का ऑलमोस्ट यूज़ करती हूँ। तो मैंने इसमें पत्ता गोभी करने के बाद में इसमें दो मीडियम साइज़ की शिमला मिर्ची को बारीक कट कर भी डाल दिया है। दो मिनट के बाद इसमें हम टोमेटो डालेंगे। टोमेटो यहाँ पे मैंने तीन टोमेटो लिए हैं। इसे भी हमें दो मिनट तक पकाना है। ये सब हमें फास्ट गैस पर ही करना है और इसमें जब एकदम अच्छी तरह से पूरा पानी सोख ले, उसके बाद इसमें हमें एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। कॉर्नफ्लोर इसमें डालते हैं क्योंकि ये बाइंडिंग के लिए अच्छा रहता है और इसमें से हमारा जब हम पिज़्ज़ा और बनाते हैं तो मसाला बाहर गिरता नहीं है। और दो टेबलस्पून जितना इसमें हमने यहाँ पे pizza पास्ता सॉस यूज़ किया है। दो टेबलस्पून मेयोनीज़। मेयोनीज़ से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। एक टेबलस्पून जितना इसमें हम हर्ब्स डालेंगे, ऑरेगेनो, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, एक टेबलस्पून जितना इसमें हम पिज़्ज़ा सीजनिंग डालेंगे, दो टेबलस्पून जितना इसमें हम टोमेटो केचप डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। हमें नमक सबसे एंड में डालना है, नमक हम पहले नहीं डालेंगे। अगर पहले आप इसमें नमक ऐड कर देंगे तो इसमें पूरा ये पानी हो जाएगा। तो इसे जब थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब इसे हम गैस बंद करके इसमें हम नमक ऐड कर लेंगे। नमक हमें बहुत ही कम डालना है क्योंकि सब में ऑलरेडी नमक आता है। तो ये हमारा मसाला बनके तैयार है। ये मसाले को आप पिज़्ज़ा पर यूज़ कीजिए, pizza पॉकेट में यूज़ कीजिए। आप इसे तीन दिन तक फ्रीज़ में डब्बे के अंदर भर के भी रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। और ये मसाले से पिज़्ज़ा वगैरह बहुत ही टेस्टी बनते हैं, pizza पॉकेट भी बहुत टेस्टी बनते हैं। तो यहाँ पे पहले मैं आपको स्क्वायर पिज़्ज़ा बना के दिखाऊँगी, pizza पॉकेट। तो इस स्क्वायर pizza पॉकेट या आप इसे कोई भी शेप देख सकते हैं, रेक्टेंगल का, ट्रायंगल का, जो आपके बच्चों को पसंद है, जो आपको पसंद है वो शेप आप इसमें दे सकते हैं। यहाँ पे आज मैं आपको दो तरह के शेप में बताऊँगी। ये जो आटा लिया है मैंने यहाँ पे, जो हमने पहले पिज़्ज़ा बेस का यानी आटा यूज़ किया था, गेहूँ के आटे का बिना ईस्ट वाला, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और आप जो नॉर्मल रोटी बनाते हैं उसका भी आप आटा यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे जो हमने पिज़्ज़ा बेस घर पे बनाया था गेहूँ के आटे का बिना ईस्ट का, वो वाला पिज़्ज़ा बेस का मैं आटा यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ।
तो यहाँ पे हमने एक रोटी बना के इसमें एक टीस्पून जितनी हमने इसमें थोड़ी सी टोमेटो ये हमारी पिज़्ज़ा की सॉस लगा दी। उसके बाद दो टेबल स्पून जितना इसमें हमने जो मसाला तैयार किया था पिज़्ज़ा का उसे रख दिया है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ी सी हम ऑरेगेनो छिड़क कर इस पर हम जो हमने घर में चीज़ बनाई है, इसकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। वो चीज़ मैं आज इसमें यूज़ कर रही हूँ। ये बहुत ही अच्छी बनी है जो हमने घर पे चीज़ बनाई है। और थोड़े से यहाँ पे हम ऑलिव्स इसमें यूज़ कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें चिली फ्लेक्स या आपकी मनपसंद की सारी इसमें आप टॉपिंग्स यूज़ कर सकते हैं। और इसे हम स्क्वायर शेप में इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमारा pizza पॉकेट का बेस बनके तैयार हो गया है। अब इसे हम तवे के ऊपर नॉनस्टिक तवे पर इसे हम सेक लेंगे। नॉनस्टिक तवा अच्छे से गर्म होने के बाद इस पर हम हल्का सा घी या बटर लगा लेंगे। उसके बाद इसे हम पराठे की तरह दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। यहाँ पे हमें फ्लेम मीडियम टू लो ही रखना है। हाई फ्लेम पे हम इसे नहीं करेंगे, सेकेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा। देखिए कितना अच्छा एकदम दिख रहा है ना हमारा pizza पॉकेट। और ये खाने में दोस्तों इतना टेस्टी बना है, बच्चों को तो बहुत ही पसंद आया। ये बहुत हेल्दी है क्योंकि हमने इसमें इतनी सारी वेजिटेबल यूज़ करी है, हमने इसमें घर की चीज़ यूज़ करी है और सबसे बड़ी बात की हमने गेहूँ के आटे से बनाई है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। lockdown के अंदर बच्चों को ये बहुत पसंद आएगी और बच्चे से आपके खुश भी हो जाएँगे। जो इसके किनारे है ना, उसे हम इस तरह से तवे के साइड में लेके जाके सेक सकते हैं या आप इसको थोड़ा सा खड़ा करके भी सेक सकते हैं क्योंकि किनारी थोड़ी सी मोटी होती है तो इसे हमें थोड़ा कच्चा पन्ना है, इसलिए इस तरह से हम या तो खड़े करके सेकिए या फिर आप डोसे के किनारे में लेके इसे सेक लीजिए इस तरह से। तो देखिए हमारा ये pizza पॉकेट स्क्वायर शेप में बनके बिल्कुल तैयार है। अब इसे मैं आपको काट के दिखाती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि हमारी चीज़ अच्छे से कितनी अच्छे से इसमें मेल्ट हो चुकी है। तो ये देखिए एकदम अच्छे से रेडी हो गया ना हमारा pizza पॉकेट। और ये बच्चों को खाने में भी बहुत आसानी होती है क्योंकि इसमें मसाले गिरते नहीं हैं बाहर। तो मैं आपको अभी यहाँ पे काट के दिखा रही हूँ, है ना, एकदम क्रिस्पी बना हुआ है और ये बहुत अच्छा बनता है। आप इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिए दोस्तों, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ। ये देखिए हमारी चीज़ कितनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। ये मैंने घर पे बनाई हुई चीज़ है, इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूँगी, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए चीज़ को। तो ये हमारा pizza पॉकेट का स्क्वायर शेप बन के तैयार है। अब मैं आपको एक और शेप का pizza पॉकेट बनाना सिखाऊँगी। है ना, एकदम डिलीशियस दिखने में, मुंह में पानी आ गया ना, तो जल्दी से बनाइए इसे अपने घर में। अब आपको मैं रेक्टेंगल शेप का pizza पॉकेट बनाना सिखाऊँगी। इसके लिए हमने एक रोटी बना ली और इसके साइड्स को हम कट कर लेंगे दो साइड से। फिर उसके बाद इस पर हम थोड़ा सा पिज़्ज़ा सॉस या जैसे हमने सेम पहले वाले में किया था ना, वैसे ही हम पिज़्ज़ा सॉस, बेस, ऑरेगेनो और चीज़ डाल के इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे। दो साइड से ऐसे फोल्ड कर दिया। उसके बाद इसके साइड के किनारे को हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे और इसे कांटे की मदद से हम थोड़ा सा प्रेस करते हुए बंद करेंगे ताकि ये खुल नहीं जाए।
तो इस तरह से इसे हल्के हल्के हाथ से कांटे की मदद से इसे पैक करिएगा। अगर आप ज़्यादा ज़ोर लगाएँगे तो ये टूट जाएगा या फट जाएगा हमारा। तो इसलिए यहाँ पे मैं इसे एकदम हल्के हाथ से इसे मैंने पैक किया है। अब इसे हम गरम तवे के ऊपर बटर लगाकर अच्छे से इसे हम सेक लेंगे। आप चाहे तो इस पर घी भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे अच्छे से हम सेकना है। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं दोस्तों, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आप इसमें चिली भी यूज़ कर सकते हैं, जो हमने जेलोपिनो की भी रेसिपी आपके साथ में शेयर करी है। जेलोपिनो यूज़ कर सकते हैं आप इसमें और ऑलिव्स यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके बच्चों को पसंद है, कॉर्न यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारे pizza पॉकेट बनके तैयार है। उम्मीद करती हूँ कि आपको दोनों रेसिपी पसंद आई हो। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और भी अच्छी अच्छी इसी तरह की रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेके आऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, take care, thank you for watching my videos. आप मुझे इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पर और हेलो ऐप पर भी फॉलो कर सकते हैं।